नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ आभा। श्रीगंगानगर के रेलवे स्टेशन समेत बीकानेर रेल मंडल के सभी स्टेशनों पर रेल विभाग जल्द ही यात्रियों को बड़ी सौगात देने जा रहा है। इसकी बदौलत स्टेशन पर मौजूद यात्री अब यूटीएस मोबाइल ऐप का इस्तेमाल कर टिकट बना सकेंगे। रेलवे इसके लिए स्टेशनों को बारकोड लैस करेगा। इसमें अनारक्षित टिकट काउंटर के पास दीवारों और स्टेशन परिसर में इन्हें जगह-जगह लगाया जाएगा। इसको स्कैन कर यात्री यूटीएस ऐप के माध्यम से टिकट करा सकेंगे। फिलहाल यूटीएस मोबाइल ऐप का इस्तेमाल कर टिकट बनाने वाले यात्री स्टेशन पर इसका फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। इससे यात्रियों को टिकट खरीदने के लिए लंबी लाइन में लगने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सभी रेलवे स्टेशनों पर बारकोड सुविधा उपलब्ध कराने की तैयारी चल रही है। इसके बाद रेलवे स्टेशन परिसर में मौजूद यात्री भी यूटीएस ऐप का इस्तेमाल कर सकेंगे। अभी यूटीएस ऐप से यात्री स्टेशन परिसर में 20 मीटर से 5 किलोमीटर की परिधि में रहकर टिकट बुक करा सकते हैं। इसके बाद दूसरे स्टेशन की परिधि शुरू हो जाएगी। यात्री पेपरलेस और पेपर टिकट को भी अपनी सुविधा के अनुसार चुन सकेंगे। ऐसे में रेलवे स्टेशनों पर परिसरों में बारकोड लगाने से यात्रियों में यूटीएस ऐप का इस्तेमाल भी बढ़ेगा। अब टिकट बुक कराने का क्या तरीका होगा, हम बताते हैं। रेलवे अधिकारियों के अनुसार बारकोड पर स्टेशन की लोकेशन और स्टेशन का कोड दर्ज होगा। यात्री स्टेशन पर लगे बारकोड को स्कैन करेंगे, जो सीधे यूटीएस से जुड़ेगा। इसके बाद यात्री इसमें अपने गंतव्य स्टेशन की जानकारी देंगे। इसके बाद यूटीएस ऐप के और वॉलेट से पैसे सीधे कट जाएंगे और मोबाइल पर टिकट का पूरा विवरण आ जाएगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और अपने आसपास की और भी नई ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद। सांध्य बॉर्डर टाइम्स, हर गांव, हर शहर, कोने कोने की खबर, हर वर्ग, हर क्षेत्र की न्यूज और व्यूज, दिन भर की ताजा खबर, only on Sandhya border times. अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।